दोस्तों, क्या आप भी Jio ki sim यूज करते हैं? अगर आपके पास Jio ki sim है तो आज की ये वीडियो देख लीजिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपके लाइफ में और यूट्यूब करियर में क्या इफेक्ट डाल सकता है Jio ki sim, इस टॉपिक को भी मैं आज की इस वीडियो में कवर करने वाला हूं और पूरी डिटेल में बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prabhakar और स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। दोस्तों, पॉइंट नंबर एक मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि अगर आप एक Jio के कस्टमर हैं, Jio सिम यूज करते हैं, तो आपके लिए सबसे बुरी खबर यह है कि आप जब Hotstar ऑन करते हैं और आप अगर क्रिकेट मैच के लवर हैं, आप देखते थे फ्री में अभी तक, तो अब आपको वो Hotstar देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि Jio की तरफ से एक कॉन्ट्रैक्ट था दो साल का, जो कि अब पूरा हो चुका है। अट्ठारह से बीस तक का कॉन्ट्रैक्ट था। और अब जब कोई मैच आप देखते हैं या कुछ भी Hotstar पर लाइव स्ट्रीम देखना चाहते हैं तो वो अब आपसे पैसे चार्ज करने के लिए पूछता है और आपको पैसे चार्ज करने पड़ते हैं। उसके बाद ही Jio ki sim से आप चला पाएंगे Hotstar. तो पॉइंट नंबर दो जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि Jio की तरफ से अभी कुछ दिन पहले iuc charge अप्लाई किया गया था और बताया गया था कि हम आपसे छह पैसे एक मिनट के चार्ज करेंगे। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी और लोगों ने इस प्रॉब्लम को फेस भी किया और ये सोचकर फेस किया कि हो सकता है Jio अपनी इस बात से मुकर जाए, जैसे ओडा आइडिया एयरटेल ने फ्री कर दिया है अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग, वैसे ही Jio कर दे। लेकिन Jio ने ऐसा नहीं किया और Jio को चार्ज अब हम दे रहे हैं जब तक Jio ki sim यूज करेंगे। अब हमें क्या करना चाहिए, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू कुछ भी हो सकता है, नीचे कमेंट में बता सकते हैं। और अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आपको लगता है कि हाँ इस पॉइंट ऑफ व्यू में सच्चाई है और हकीकत है तो लाइक कर देना। दोस्तों, यहां पर क्या होता है कि मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि Jio ki sim हमने इसलिए यूज किया था कि Jio सस्ता है, Jio में फ्री कॉल होती है और Jio से हम कहीं पर भी अनलिमिटेड कॉलिंग कर सकते हैं, डाटा इसमें ज़्यादा मिलता है और यही सब सोचकर Jio ki sim आपने और मैंने खरीदी थी। Jio जब खरीदी होगी तब फ्री में मिला होगा, उसके बाद कुछ चार्ज बढ़े और फिर इसके प्लान चार्ज आए। पहले तो सब कुछ फ्री था, बाद में पैसे हमें देना पड़ा, लेकिन अब धीरे धीरे करके Jio वो सारे पैसे अपने वसूल रहा है, iuc charge और भी बहुत से चार्ज लगा के। यहां तक कि अगर आप एक अदर सिम पर कॉल करते हैं, Jio से ओडा पर कॉल करते हैं या आइडिया पर कॉल करते हैं, तो आपको 1000 मिनट जो मिला हुआ है या 500 मिनट मिला हुआ है, 200 मिनट मिला हुआ है, वो मिनट यूज होता है, आपको फ्री कॉल नहीं मिल रही है। अगर आपके घर में सभी Jio के सिम का यूज करते हैं तभी आप Jio ki sim यूज कर पाएंगे। तो यहां पर मेरा कहने का मतलब यह है कि Jio अब अपनी धीरे धीरे जितना हमसे पैसे नहीं ले रहा था उतनी ही पैसे अब वो आपसे और हमसे वसूली कर रहा है। तो आपको क्या लगता है, Jio ki sim यूज करनी चाहिए या फिर अब एक्सचेंज कर लेना चाहिए? पॉइंट नंबर तीन जो कि यूट्यूबर के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्ट करने वाला है और ख़ास तौर पर उन नए यूट्यूबर के लिए जो अभी स्टार्ट करने की सोच रहे हैं या फिर उन्होंने स्टार्ट कर दिया, जल्दी जल्दी में अभी ग्रो नहीं हुआ और अब उन्हें ज़्यादा चार्ज देना पड़ रहा है। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहली बात यही होती है पैसा। अगर आपका पैसा कम लगता है, आउटपुट ज़्यादा आती है, तो आप खुश रहेंगे अपने काम में और सोचेंगे कम पैसे में ज़्यादा काम हो रहा है, इससे अच्छी बात ही नहीं हो सकती। वही काम Jio कर रहा था, लेकिन अब Jio ने इतने पैसे वसूलना स्टार्ट कर दिया है, अपने प्लान के रेट को इंक्रीज कर दिया है, चार सौ चौवालीस, पाँच सौ पचपन रुपये, ये सारे प्लान कर दिए हैं यार। कि मेरे प्यारे दोस्तों, Jio ki sim से ओनली सिर्फ एक फ़ायदा हो रहा था और वो फ़ायदा ये था कि उस फायदे में ये था कि Jio ki sim फ्री में सब कुछ दे रहा था। आपको फ्री की आदत लग गई, मुझे भी फ्री की आदत लग गई। अब मैंने सोचा कि इंटरनेट पर क्या कुछ कर सकते हैं फ्री में इंटरनेट जब मिलता है, मैंने स्टार्ट कर दिया यार। स्टार्ट करने के बाद जब फ्री में तीन महीने के लिए हो गया, उसके बाद तो पैसे जब वो अब मांगने लगा है और हमारा काम भी उतना नहीं चला है कि हम पैसे भर पाएँ इतनी ज़्यादा, तब भी Jio पीछे पड़ा हुआ है पैसे मांगने के चक्कर में। तो आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए, चेंज करनी चाहिए सिम या अभी और वेट करना चाहिए Jio का? पॉइंट नंबर चार, पॉइंट नंबर चार, Jio ने क्या यहाँ पर गेम चला है, फ्री वाईफाई कॉलिंग। भैया फ्री वाईफाई कॉलिंग उन्हें मिल रहा है जिनके मोबाइल पे वो सुविधाएं हैं। मेरे मोबाइल पर नहीं है, आपके मोबाइल पर नहीं है, तो सुविधाएं कैसे आपका उसका यूज कर पाएंगे? अगर आपके पास है और आपके जिस आपके सामने मतलब आप जिस पर कॉल करना चाहते हैं उसके पास अगर Jio वाईफाई की सुविधा नहीं है तो कैसे बात कर पाएंगे? ये तो एक तरीके से बस बेवकूफ़ बनाने वाली बात हुई है और बेवकूफ़ियत का इतना बड़ा हो गया है झोल कि Jio अब लोगों से अपने सारे चार्ज वो धीरे धीरे करके वसूल रहा है, क्योंकि एक चार्ज वसूल करने का, एक बंदे से छः पैसे लेने का मतलब बहुत होता है, क्योंकि वो छः पैसे नहीं काउंट होते। एक करोड़ यूजर हैं, एक करोड़ से ज़्यादा यूजर इंडिया में Jio के। अब सोच लीजिए छः पैसे ले रहा है एक बंदे से तो कितना चार्ज ले रहा होगा। ये सारी चीज़ें यार इन्हें सोचना चाहिए। फ्री में जब देना स्टार्ट किया था तो तभी इनको ये सोच लेना चाहिए कि हम अभी फ्री नहीं दे रहे, सस्ता कर दे रहे हैं। मार्केट तो इन्होंने डाउन की, अच्छी बात है, मार्केट डाउन हुई, हम सब कस्टमर को फ़ायदा हुआ, लेकिन यार बाद में पैसे लेने का कोई मतलब नहीं बनता। आपको क्या लगता है कि ये बात में दम था या नहीं था, ज़रूर बताना। अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्या गलती आप कर रहे हैं वो नहीं करनी चाहिए, वो सारी बातें मैं अपने चैनल पर बताता रहता हूं। और भी कोई टिप्स आती है, ट्रिक्स आती है जो मुझे रिलेवेंट लगता है कि आपको बताना चाहिए, आपसे रिलेट करती है, वो सारी टॉपिक मैं कवर करने की कोशिश करता हूं। रोज़ एक वीडियो डालता हूं अपने चैनल पर। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। अगर आपको नहीं पता है कि किस तरीके से थंबनेल लगाते हैं, टाइटल किस तरीके से लिखते हैं, या एक चैनल कैसे क्रिएट करते हैं, यूट्यूब पर क्या करना होता है, यूट्यूब कैसे वर्क करता है, क्या होता है एसईओ और क्या कुछ करना होता है ऑनलाइन पैसे कमाने के लिए, ऑनलाइन वीडियो क्रिएटर बनने के लिए क्या कुछ सिंपल ट्रिक होती है, वो सारी बातें मैं अपने चैनल पर बताता रहता हूं। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलूंगा मैं एक नई फ्रेश वीडियोज में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखें, शुभ रात्रि।